हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो दोस्तों, आज ब्लॉग की शुरुआत की है सुबह का खाना बनाने से। आज है तेरह अक्टूबर, दिन है रविवार का, और आज बनाएंगे दाल वाले आलू। तो यहाँ पर सारी तैयारी मैंने करके रख ली है और कढ़ाई हमारी बहुत तेज़ हो गई थी, तो थोड़ी देर के लिए मैंने नीचे इसको उतार कर रख दिया था क्योंकि थोड़ी सी जल भी गई है और तेल भी बहुत ज़्यादा गर्म हो गया था। और यहाँ पर पहले तो प्याज थोड़ा सा मैंने काट कर रखा था, वही भून लेते हैं। और थोड़ी सी ही दाल भिगोई थी, ज़्यादा नहीं भिगोई थी, बस थोड़ी सी लगाएंगे दाल। तो दाल वाले आलू बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो उड़द की दाल मैंने भिगोई थी, अच्छे से भीग नहीं पाई थी, तो जो है ना कि सुबह के टाइम भिगोई थी, अगर शाम को ही भिगो देते तो अच्छे से भीग जाती। और यहाँ पर डालते हैं थोड़े से मसाले, जो कि हल्दी, मिर्च, नमक, यही सारी चीज़ें हैं। और आलू ही इन दिनों में थोड़े से ज़्यादा हमारे यहाँ बन रहे हैं क्योंकि आलू तो आ चुके हैं मिल से छुटकर और आलू बहुत ज़्यादा सड़ भी रहे हैं, तो इसी वजह से बाज़ार भी कम हो रही हैं। बाज़ार से सब्ज़ी बहुत ही कम आ रही है, जो हरी सब्जियां होती हैं। आलू ज़्यादा हमारे यहाँ बन रहे हैं, कभी तो सूखे, कभी तो रसा वाले। तो आज तो रसा वाली हम सब्जी बनाएंगे। तो यहाँ पर सारे मसाले मैंने अच्छे से भून लिए हैं। उसके बाद में डाल देते हैं आलू और अच्छे से चला देते हैं, पानी डाल देंगे। तो थोड़ा सा ज़्यादा ही रखेंगे रसा, क्योंकि जो ये दाल वाले आलू होते हैं बहुत जल्दी से गाढ़े हो जाते हैं। और अब आलू जो हमारे यहाँ ये मील से आए हैं, मीठे तो नहीं लगते हैं, लेकिन फिर भी जो घर के आलू होते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा ही बढ़ाकर सब्जी बना लेते हैं। तो थोड़ी सी बढ़ाकर ही सब्जी बनाई है। जब बाज़ार से आती है तो थोड़ी कम ही सब्जी रहती है। तो दोपहरी के लिए भी सब्जी बना ली है। अब तो दोपहरी में भी सब्जी चल जाती है, ख़राब नहीं होती है। पहले तो गर्मी हो रही थी ज़्यादा तो सब्जी ख़राब हो रही थी, अब थोड़ा सा मौसम सही हो रहा है इन दिनों में, तो सब्जी वगैरह सभी चीज़ें रखी रहती हैं। और खाना हमारा बन चुका है, उसके बाद में कर देते हैं साफ़ सफाई। सारी चीज़ें आप सभी के साथ में शेयर नहीं की हैं। थोड़ी सी रोटियां सेंकी थी, चावल भी थोड़े थोड़े से बनाए थे और बस अब फटाफट से सफाई कर देते हैं। जो भी हमारे चौका बर्तन के काम हैं वही बाकी हैं। तो पहले मैंने कहा सफाई कर देते हैं, उसके बाद में बर्तन धुलेंगे। और आज भी नहीं नहाया है सुबह सुबह, आज भी पानी नहीं आया है, तो जब हम पानी चला कर रखेंगे तभी नहाएंगे। वैसे तो सुबह सुबह नहा लेते हैं, लेकिन पानी की दिक्कत की वजह से नहीं नहाए। और अगर सुबह ये काम करने के लिए बैठ जाओ फिर काफ़ी टाइम हो जाता है, खाना बनाने की देरी हो जाती है। तो सुबह फिर मैंने बिना नहाए ही खाना बना लिया है। और ये भी नहीं है कि हमारे यहाँ कोई नियम नहीं है, बनाने से पहले नहाओ उसके बाद में ही खाना बनाओ।
तो जैसा जिसका मन होता है उस तरीके से सभी लोग करते हैं। और वैसे तो हम नहाकर ही बनाते हैं, क्योंकि नहाकर ही खाना बनाना चाहिए। और यहाँ पर कर देते हैं chulhe ki Putai. यहाँ की भी मैंने साफ़ सफाई अच्छे से कर दी है। काफ़ी टाइम हो गया था राख हटाए हुए, तो मैंने कहा पुताई कर देते हैं। और बस थोड़े में ही पुताई करेंगे, अब तो पूरे में पुताई करने वाली हो चुकी है चिकनी मिट्टी से, क्योंकि पूरे में लिपाई जो की थी वो लिपाई ख़राब हो गई है। और यहाँ पर आरोही देखो शैतानियाँ दे रही है। आरोही आज घर पर ही रुकी है, तो आरोही बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है और थोड़े बहुत साथ में काम भी करा लेती है, लेकिन इतने ज़्यादा नहीं, क्योंकि जो भी हल्के फुल्के काम होते हैं मन होता है तो आरोही कर देती है, नहीं मन होता है तो बच्चे खेल में फिर लग जाते हैं। और यहाँ पर मैंने भर कर रख लिया है इतना सारा पानी, टब में भी भरा है और बाल्टी में भी भर कर रख लिया है। और थोड़े बहुत जो भी बर्तन पड़े हैं इनको धुल कर रख देते हैं। कढ़ाई भी पड़ी है, तो कढ़ाई भी इन दिनों में हमारी ननद जी जो थोड़ा सा बिजी रहती हैं अड्डे की कढ़ाई में, क्योंकि अब अड्डे का पीस बस उतरने ही वाला है, एक जो दूसरा लगाया है, तो बोल रही थी कि ये उतर जाए, उसके बाद में फिर जो भी काम बाकी रह गए हैं वो करेंगे Karva Chauth की तैयारी में, तैयारी के लिए। और जो है ना कि तो इसी वजह से मैंने भी उनसे ये जो है ना कि बोल दिया कि चलो कोई नहीं, थोड़े बहुत जो भी काम बाकी रह जाते हैं बाद में बर्तन वगैरह के, चौका बर्तन के बाकी रह जाते हैं, तो धीरे धीरे फिर कर लेते हैं। तो यहाँ पर सभी हल्के हल्के बर्तन मैंने मांज लिए हैं, अभी कढ़ाई मांजनी बाकी है, वो हम बाद में मांजेंगे। तो ये वाले बर्तन हल्के वाले धुल कर रख दिए थे, अब कढ़ाई की बारी है, तो कढ़ाई भी मांज कर रख देते हैं। इसमें थोड़ी सी बालू लगा दो तो बहुत जल्दी से साफ़ हो जाती है, लेकिन नीचे की साइड में अब की बार कढ़ाई जकड़ गई है तो अच्छे से साफ़ नहीं होती है। बहुत बार हम लोगों ने कोशिश भी की है कि अच्छे से इसको छुटा दें, अब धीरे धीरे ही छूटेगी, बहुत ज़्यादा जकड़ चुकी है।
और आप सभी ने कल के ब्लॉग में बहुत प्यारे प्यारे कमेंट किए, हमें बहुत अच्छा लगा। आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। और जो दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है कि जो आप बैकग्राउंड म्यूजिक लगाती हो ये कहाँ से लाती हो, बहुत अच्छी लगती है, प्लीज़ हमें भी बताएं। तो जी दीदी ज़रूर। तो आप अगर म्यूजिक लेना चाहती हैं तो आप हमें Instagram पर मैसेज करें, वहाँ पर आपको हम म्यूजिक सेंड कर देंगे। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है, वो बोल रही थी कि आपकी बुआ और ननद जी ज़्यादा पानी डालकर लिपाई करती हैं, आप सूखी सूखी लिपाई करती हो, आपका काम बहुत अच्छा लगता है। तो जी दीदी बहुत अच्छा लगा। वैसे तो पानी डालकर चाहे ज़्यादा लिपाई, ज़्यादा पानी डालकर लिपाई करो फिर भी अच्छे से लिपाई हो जाती है, और सूखी सूखी लिपाई करो फिर भी अच्छे से लिपाई हो जाती है। जिसकी भी जैसी इच्छा होती है उस तरीके से लिपाई सभी लोग अपने अपने तरीके से करते हैं।
तो कभी-कभी तो हम भी कुछ ज़्यादा ही पानी डालकर लिपाई करते हैं, ऐसा नहीं है कि सूखी सूखी लिपाई करते हैं, क्योंकि ये तो मिट्टी पर की बात होती है, जैसी मिट्टी होती है उसी तरीके से पानी डाला जाता है। और एक हमारी दीदी जी ने यह भी कमेंट किया था कि ये मिट्टी आप किस तरीके से बनाती हो, ये ज़रूर आप वीडियो में दिखाना। तो अगली बार जब भी हम मिट्टी बनाएंगे तो आपको ज़रूर दिखाएंगे। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है, जो हम कल के ब्लॉग में आप सभी के साथ में साड़ी लाए थे वो शेयर की थी, उसके बारे में ही उन्होंने कमेंट किया है। वो बोल रही थी कि आप ब्लाउज भी सिल लो इसका धीरे धीरे और अपनी ननद जी से भी हेल्प करा लो तो जल्दी से हो जाएगा, तीन चार दिन में सिल जाएगा। तो जी दीदी कोशिश कर रहे हैं कि ब्लाउज भी बना लें, लेकिन बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। और जो हम साड़ी लाए थे आप सभी ने बहुत ही प्यारी बताई, बहुत ही अच्छी बताई, हमें बहुत अच्छा लगा। आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। और, और हमारी दीदियों ने कमेंट किए हैं, एक हमारी दीदी ने कमेंट किया है, वो उन्होंने कमेंट किया है कि आप बहुत ही कठिन वाला काम करती हो, जो कि हार्ड वर्किंग, ये वाला काम सभी के बस की बात नहीं है। तो सही कहा दीदी, जो लोग गांव में रहते हैं वो लोग तो सभी लोग कर लेते हैं, और सिटी में जैसे रहते हैं वहाँ पर ये काम नहीं रहते हैं, अगर हों वो भी लोग कर लें, क्योंकि जैसे काम करने की आदत पड़ जाती है उसी हिसाब से सभी लोग वो काम करना सीख जाते हैं। तो धीरे धीरे हम लोग जैसे गांव में रहते हैं तो जो काम नहीं कर रहे थे वो भी काम धीरे धीरे सीख गए हैं। और इधर हमारे घर के थोड़े बहुत काम हो चुके थे, आप सभी ने देखे हैं। और यहाँ पर आ चुके हैं, अभी हम लोग साफ़ सफाई में ही लगे हैं।
वही पास से बटोर लिया दीवार के किनारे।
तो यहाँ पर आज आरोही की छुट्टी है, तो मैंने कहा आरोही से ही क्यों ना ये नीचे की साफ़ सफाई करवा लेते हैं।
जाओ।
वैसे तो हमारी कई दीदियों ने राय भी दी है कि जो ये तखत हैं अलग-अलग करवा लो तो सही रहेगा, क्योंकि थोड़ी सी जगह बचती है, अगर अलग-अलग हो जाए फिर भी अच्छे रहेंगे, लेकिन अलग-अलग मैंने नहीं करवाए हैं।
हाँ सब जाला ला साफ
तो कभी-कभी यहाँ पर की साफ़ सफाई करनी पड़ती है नीचे की साइड की।
समार के लग समार के लगा कर
तो आज फिर से मैंने आरोही को नीचे तखत के <laughs> जो है ना कि बोला है कि झाड़ू लगा दो यहाँ पर, तो वही आरोही यहाँ पर झाड़ू लगा रही है।
अब पोछा लगा
और आरोही भी अब झाड़ू झाड़ू हुआ या पोछा हुआ थोड़ा बहुत लगा लेती है, तो इसी से मैंने कहा लगवा लेते हैं।
तो आरोही यहाँ पर पोछा लगा रही है।
तो पहले तो मैंने झाड़ू लगवाई है, उसके बाद में मैंने कहा थोड़ा बहुत बेटा बस इससे कपड़े से अच्छे से साफ़ कर दो, ज़्यादा नहीं बस थोड़ा बहुत साफ़ कर दो, किसी दिन हम अच्छे से ननद जी से साफ़ करवा लेंगे।
मज़ा आयो। कतई किनारे दीवार से लगा लिया कतई पूरा सब हटा लिया मट्टी बा। पोछा लग
तो थोड़ा बहुत आरोही ने साफ़ कर दिया है पोंछे से भी अंदर से, क्योंकि बहुत ज़्यादा धूल जम गई थी। जब धूल मिट्टी अंदर पहुंच जाती है फिर कभी-कभी ऐसा लगता है कि यहाँ की बस अच्छे से साफ़ सफाई कर दें, और अब की बार हम नहीं कर पाते हैं साफ़ सफाई अंदर तक के घुसकर, तो इसी वजह से थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है।
और उसके बाद में यहाँ पर अब पूरे में पोछा लगा देते हैं। इधर विंडो को भी अच्छे से साफ़ कर देंगे। इधर का आप सभी के साथ में शेयर नहीं किया था, बस सामने सामने का शेयर किया था। और अब तो रूम की, पूरे रूम की अच्छे से सफाई हो गई है, तो Karva Chauth तक अब तो साफ़ सफाई यहाँ की नहीं करनी पड़ेगी। अच्छे से मैंने साफ़ सफाई कर दी है। और उसके बाद में नहा लिए हैं, कपड़े वगैरह धुल लिए हैं, तो धूप भी आ गई है अच्छे से। आज काफ़ी टाइम हो गया था, लगभग एक बज गया था काम करते करते, और सारे काम साफ़ सफाई के ही थे, धीरे धीरे काम हुए। तो ये हो जाता है, पानी जब नहीं होता है तो काफ़ी टाइम लग जाता है हमें काम करने में, क्योंकि आराम करते करते सारे काम मैंने किए हैं। और आरोही ने भी थोड़ी बहुत हेल्प कराई है, तो फिर भी जल्दी से हो गया था, लेकिन फिर भी देरी हो गई है। तो यहाँ पर फैला देते हैं कपड़े। और आज मैंने ये वाली साड़ी भी धुल दी है साथ में ही, मैंने कहा पानी तो उतना ही खर्च होगा, तो ये वाली भी धुल देते हैं तो सूख जाएगी। कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि इन दिनों में धूप अच्छे से नहीं निकलती है, तो आज धूप भी अच्छे से निकली है। और आज मैंने ये वाली मैक्सी पहन रखी है जो हमारी दीदी ने भेजी थी, तो ये मैक्सी बिल्कुल सही हो रही है, आप सभी खुद ही देख सकते हैं। और बिल्कुल ढीली ढाली है, तो पता भी नहीं चल रहा है कि हम क्या पहने हैं क्या नहीं। और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद भी आई, जो कोई भी देख रहा था तो बोल रहा था कि ये वाली मैक्सी तुम्हारी सही है, इसी तरीके की पहना करो, ये अच्छी लगती है और एकदम से सही लगती है शरीर पर। तो मैंने कहा चलो ठीक है। फिर मैंने बताया भी कि जो हमारी दीदी हैं उन्होंने भेजी है, बाहर से आई है, काफ़ी दूरी से आई है। तो सभी लोग बोल रहे थे कि अच्छा है, बड़ी अम्मा भी पूछ रही थी, जबकि मैंने उस दिन दिखाई भी थी बड़ी बड़ी अम्मा को, लेकिन कुछ लोगों ने नहीं देख देख पाए थे ये कपड़े, तो वही लोग पूछ रहे थे। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया था कि आपका स्वभाव हमें बहुत अच्छा लगता है, जब भी हम आपका वीडियो देख लेते हैं तो मन खुश हो जाता है, तो मन करता है कि आपका ही वीडियो देखते रहें। तो बहुत अच्छा लगा दीदी, आप हमारे वीडियो ज़रूर देखिए। और ये एक बात है कि जिसका भी मन अच्छा होता है उन्हीं को लोग पसंद आते हैं, और जिनका मन गंदा होता है उन्हें सभी लोग पसंद नहीं आते हैं, कुछ ही लोग पसंद आते हैं। और जिनका मन साफ होता है, जैसे कि हमें है, कुछ ये नहीं है कि कोई अगर वो गलत हमारे बारे में बोल रहा है या कुछ भी, तो हम उसको पसंद ना करें, हमें फिर भी वो पसंद है। क्योंकि ये होता है कि कभी-कभी लोग गुस्से में या कैसे किसी में बोल देते हैं, लेकिन ये नहीं उसका मतलब है कि वो गलत ही है सामने वाला आदमी। तो अपना मन साफ रखना चाहिए, सामने वाला कुछ भी सोचे हमें उससे नहीं लेना देना है।
और यहाँ पर आप सभी से हम मिले हैं शाम के टाइम में। तो इतने टाइम मैंने कहा रख लेते हैं पैरों में रंग, जो कि डिज़ाइन वाला आज मैंने रखा है काफ़ी दिनों के बाद। वैसे तो अब रखते हुए नहीं अच्छे से बनता है, साइड में रखने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो बड़ी ही मुश्किल से मैंने कहा आज हम डिज़ाइन वाला ही रंग रंग रखेंगे पैरों पर। और आप सभी बताना कि ये डिज़ाइन कैसी लग रही है। पहले मैंने कई बार ये वाली डिज़ाइन बनाई है, लेकिन अब की बार नहीं बना पा रहे थे, तो आज मैंने बनाई है। और सुबह के टाइम थोड़ा सा क्लिप मैंने लिया था, वो आप सभी के साथ में शेयर करते हैं। तो उसमें अच्छे से चमक रही थी, क्योंकि इतने टाइम थोड़ा सा कलर जो है हमारा थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, तो अच्छे से डिज़ाइन समझ में नहीं आ रही थी। डिज़ाइन बनकर आई है तो बहुत ही प्यारे लग रहे हैं पैर। और आरोही आज जल्दी से सो गई थी, तो उसके पैरों में मैंने महावन नहीं लगा पाई थी, मैंने अकेले ही लगाई थी और बुआ ने भी लगाई।
आशा करते हैं दोस्तों आज का ब्लॉग आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर आप सभी को हमारे ब्लॉग पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया करें। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करें। कल फिर मिलेंगे एक अच्छे से ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते। अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा।